मेरी धड़कन तुमको चाहे, मेरा दिल बन जाना तुम, कभी रूठ जो जाए।
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज कैसे हैं आप सभी लोग, आ गया हूं एक और न्यू वीडियो के साथ। तो गाइज अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हैं, इस तरह का वीडियो आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपने फ़ोटो के साथ या फिर किसी दूसरे फ़ोटो के साथ इस वीडियो को बना सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को बनाने के लिए आपको kinemaster ऐप की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा वीडियो को दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। तो गाइज चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो गाइज सबसे पहले आपको अपना kinemaster ऐप ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नंबर दो वाले नाइन सिक्सटीन रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से कर देना है नेक्स्ट। अभी नेक्स्ट करने के बाद आपको चले जाना है अपनी इमेज पे। इमेज पर जाने के बाद यहाँ से आपको ब्लैक कलर का एक इमेज सेलेक्ट कर लेना है। इमेज सेलेक्ट करने के बाद आपको इसी इमेज पर क्लिक कर देना है और इसका ड्यूरेशन वीडियो तक कर लेना है। जहाँ तक आपको वीडियो बनाना है वहाँ तक इसका ड्यूरेशन कर लेना है। इसके बाद वीडियो के शुरू में आ जाना है और यहाँ से कर देना है राइट। अभी राइट करने के बाद आपको लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको चले जाना है अपनी गैलरी में और गैलरी में जाने के बाद वहाँ से कोई भी आप अपनी फ़ोटो या फिर किसी के भी एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको क्रॉप पर क्लिक करना है। यहाँ आप देख सकते हैं क्रॉपिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा कट कर लेना है, आपको अपने हिसाब से कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको आ जाना है बैक। बैक आने के बाद अभी इसको जो है कुछ प्रकार से स्क्रीन तक कर लेना है। इतना इतना करने के बाद अभी आपको क्या करना है, इसको जो है यहाँ से लाके जहाँ तक रेड लाइन है यहाँ पे लाके रेड लाइन पे एकदम साइड में रख देना है। इतना करने के बाद इसका जो ड्यूरेशन रहेगा वीडियो तक कर लेना है, जहाँ तक हमारा वीडियो रहेगा वहाँ तक इसका ड्यूरेशन कर लेना है। उसके बाद वीडियो के शुरू में आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं की वाला चाबी का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद वीडियो के लास्ट में आ जाना है। लास्ट में आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लस वाला आइकन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अभी वीडियो के बीचों बीच में आ जाना है आपको। तो मेरा यहाँ पर पंद्रह सेकंड का है तो मैं यहाँ पे आठ सेकंड पे आ जाता हूँ, ठीक है। इतना आने के बाद अभी प्लस वाले आइकन पर फिर से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस इमेज को अभी साइड में यहाँ पे कर लेना है इतने पे, ठीक है। तो इतना करने के बाद यहाँ से कर देना है राइट। अभी राइट करने के बाद आपको वीडियो के शुरू में आ जाना है। वीडियो में शुरू में आने के बाद आपको लेयर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको इफेक्ट वाला ऑप्शन देख रहे हैं, आपको इस पर क्लिक कर देना है।
इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये जो डिब्बा दिख रहा है यहाँ से आपको लाइनर मार्क्स वाले को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर साइड में लाइनर का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से इसे कर देना है राइट। अभी राइट करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो सेटिंग का ऑप्शन आ चुका है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फर्स्ट वाले ऑप्शन को बढ़ा लेना है, जितना आपको करना है, जिस ये जो हमारा रहेगा शैडो बन जाएगा। उसके बाद इसका जो ड्यूरेशन रहेगा वीडियो तक कर लेना है, जहाँ तक हमारा वीडियो रहेगा वहाँ तक इसका ड्यूरेशन भी कर लेना है। उसके बाद वीडियो के शुरू में आ जाना है और इसको कुछ इस प्रकार से बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद इसको यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है कुछ इस प्रकार। इतना करने के बाद अभी यहाँ से कर देना इसे राइट। अभी इतना राइट करने के बाद आपको लेयर पे जाना है, चले जाना है मीडिया पे। मीडिया पे जाने के बाद अभी आपको चले जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको एक फ्रेम पीएनजी इमेज मिलेगा, उसे डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पर कर लेना है सिलेक्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद इसको जो यहाँ से पकड़ेंगे कुछ इस प्रकार से स्क्रीन तक कर लेना है। करने के बाद इसको यहाँ पर नीचे ला के रखना है, कुछ इतने पे आपको एडजस्ट कर लेना है। जितना मैं कर रहा हूँ आपको उतना ही करना है। इतना करने के बाद अभी यहाँ साइड से थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा ब्लेंडिंग का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा नंबर चार पर स्क्रीन का ऑप्शन, आपको इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ पर आएंगे तो इसका जो ड्यूरेशन है वीडियो तक कर लेना है, जहाँ तक हमारा वीडियो रहेगा वहाँ तक इसका ड्यूरेशन भी कर लेना है। इतना करने के बाद अभी यहाँ से इसे कर देना है राइट। राइट करने के बाद वीडियो के शुरू में आ जाना है। वीडियो के शुरू में आने के बाद अभी आपको लेयर पे जाना है। उसके बाद आपको मीडिया पर क्लिक कर देना है। मीडिया पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है अपनी गैलरी में और गैलरी में जाने के बाद वहाँ से कोई आपको एक दूसरी फ़ोटो को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया है। अभी इसको जो है कुछ इस प्रकार से छोटा करना है। छोटा करने के बाद ये जो डिब्बा है हमारा फ्रेम, आपको इसी फ्रेम में सेट करना है। तो मैं इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि इस फ्रेम में आ जाए, ठीक है। तो मैं फ्रेम के हिसाब से यहाँ पर इसे सेट कर रहा हूँ, तो इसको यहाँ पे कर देना है। करने के बाद थोड़ा सा और मैं बड़ा कर लेता हूँ, ये फ्रेम में नहीं आ रहा है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे क्रॉप वाला ऑप्शन देख रहे हैं, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको हम थोड़ा सा क्रॉप कर देंगे, ठीक है, ताकि हमारा फ्रेम में आ जाए। तो हमारा फ्रेम जहाँ तक है वहाँ तक इसको रखेंगे। तो हमारा फ्रेम जहाँ तक है, मैंने फ्रेम पर आप देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पर सेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको उतना ही करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने फ्रेम तक सेट कर दिया है। इसके बाद यहाँ से मार्क्स वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है। आपको यहाँ सेव पर क्लिक करना है और यहाँ से नंबर दो वाले को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आ जाना है, यहाँ से इसका जो ड्यूरेशन है वीडियो तक कर लेना है। जहाँ तक हमारा वीडियो रहेगा इसका ड्यूरेशन भी वहाँ तक कर लेना है। उसके बाद वीडियो के शुरू में आ जाना है, इसे कर देना है यहाँ से राइट।
राइट करने के बाद अभी आप देखेंगे तो हमारा जो फ्रेम है ये सही से एडजस्ट हो चुका है। तो अभी आपको क्या करना है, आपको जो है इसी फ्रेम वाले लेयर पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं थ्री डॉट, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है ब्रिंग टू फ्रंट, आपको इसे ओपन कर देना है। इसके बाद यहाँ से कर देना है इसे राइट। अभी राइट करने के बाद आपको लेयर पे चले जाना है और मीडिया पे चले जाना है। मीडिया पे जाने के बाद अभी आपको जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको एक lighting effect video मिलेगा, उसे डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने उसे यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ साइड से थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ से नंबर दो वाले को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको आ जाना है बैक। बैक आने के बाद थोड़ा सा और नीचे आ जाना है। तो नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा ब्लेंडिंग का ऑप्शन, ये देख सकते हैं ब्लेंडिंग, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नंबर चार पे आपको मिलेगा स्क्रीन का ऑप्शन, आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन को ऑन कर देना है। उसके बाद अभी यहाँ से आ जाना है आपको बैक। बैक आने के बाद सबसे ऊपर आ जाना है। ऊपर आने के बाद यहाँ देखेंगे तो स्पीकर का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ ये जो स्पीकर बना है वॉल्यूम वाला, इस पर क्लिक कर देना है और यह वॉल्यूम इसका म्यूट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से कर देना है राइट। अभी राइट करने के बाद आपको लेयर पे जाना है और मीडिया पे चले जाना है। मीडिया पे जाने के बाद अभी आपको जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहाँ पर आपको मिलेगा लिरिक्स वीडियो, उस लिरिक्स वीडियो को यहाँ पर डाउनलोड करके सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने उस लिरिक्स वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। अभी इसको जो है यहाँ तक स्क्रीन तक कर लेंगे इससे, ठीक है। तो इतना आपको कर लेना है। उसके बाद साइड से नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा फिर से ब्लेंडिंग का ऑप्शन, ये देख सकते हैं ब्लेंडिंग, आपको इस पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नंबर चार पे आपको मिलेगा स्क्रीन, आपको इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद अभी आपको वीडियो को थोड़ा सा आगे आ जाना है। यहाँ आप देख सकते हैं मेरा एकदम बिल्कुल सही तरीके से यहाँ आप देख सकते हैं लिरिक्स ऐड हो चुका है। उसके बाद यहाँ से कर देना है राइट। तो गाइज अभी यहाँ पे देखेंगे तो हमारा जो वीडियो है कुछ प्रकार से बनकर रेडी हो चुका है। तो गाइज अभी इस वीडियो को गैलरी में सेव करने के लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं कोने में एक्सपोर्ट का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप एक हज़ार अस्सी पी फुल एच डी कर सकते हैं या फिर सात सौ बीस पी पे कर सकते हैं। उसके बाद इस लाइन को आपको पूरा का पूरा हाई रहने देना है ताकि वीडियो में क्वालिटी भी बनी रहे। उसके बाद सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना है और यह वीडियो हमारी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.